ऑल राइट गाइस, तो जिसका था आप सभी को इंतजार अपने रॉकी स्टार यश की yash19 मतलब कि Toxic मूवी का टाइटल अनाउंस हो चुका है, जिसका बीजीएम लिटरली गूज बम्प्स दिला देता है। लेकिन यार दोस्तों, इस टाइटल अनाउंसमेंट को देखकर जब मैंने इस पर research करना स्टार्ट करी तब मुझे थोड़ा इस मूवी को लेकर डर भी लगने लगा, लेकिन थोड़ी इस मूवी को लेकर खुशी भी हो रही थी। वेल दोस्तों, आज के इस वीडियो में सभी चीज़ों पर बात करेंगे, सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यार, सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मूवी की स्टोरी के बारे में। बेसिकली दोस्तों, अभी तो इस मूवी की स्टोरी के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बताया गया है, और यार इस मूवी के टाइटल अनाउंसमेंट के नाम को देखकर तो इस मूवी की स्टोरी के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं लगाया जा सकता। लेकिन दोस्तों, बहुत सारी research करने के बाद मुझे ये पता लगा है कि ये मूवी 18 प्लस होने वाली है, जिससे कि भाई साहब आप समझ सकते हो कि इसके अंदर कितना ज़्यादा वायलेंस देखने को मिलेगा। और तो और यार, बॉलीवुड के सबसे खतरनाक एक्टर अपने नवाजुद्दीन सिद्दीकी सर का भी इसमें मेन लीड में एक कैरेक्टर होने वाला है, जो कि यश के सामने खड़ा होगा। अब देखो यार, ये विलन भी हो सकते हैं इस मूवी के अंदर। पहले यार कुछ भी हो, जब से नवाजुद्दीन सिद्दीकी सर की मूवी फ्लॉप होना स्टार्ट हुई है तब से उन्होंने बहुत लंबा ब्रेक ले लिया है, और अगर वो इस मूवी में यश के अपोजिट दिख गए तो उनका कितना बड़ा कमबैक होगा ये तो मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। वेल दोस्तों यार, ये ऑफिशियली कंफर्म नहीं है, बट हाँ मुझे ये सबसे ज्यादा कंफर्म लग रहा है कि साउथ की सबसे टैलेंटेड एक्टर साई पल्लवी इसमें मेन लीड में होने वाली है। अब यार वो देखो, जिस तरीके से इतनी इतनी बड़ी मूवी साइन कर रही है, यही वो डिजर्व करती है। मतलब कि एक तो वो यश के साथ रामायण मूवी में सीता का रोल प्ले करने वाली है, और अब इस Toxic मूवी में मेन लीड एक्टर होने वाली है, जो कि भाई साहब उनके करियर को कहां से कहां पहुंचा देगा ये तो मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। वेल गाइस यार, इसकी कास्ट को साइड में रख के इसकी डायरेक्टर गीतू मोहनदास पर बात करूं, जिनके बारे में research करने पर मुझे काफी कुछ पता लगा है। मतलब कि यार ये एक छोटी मोटी डायरेक्टर नहीं है, बल्कि यार ये कन्नड़ा इंडस्ट्री की बहुत बड़ी डायरेक्टर है। मतलब कि यार आप सोच सकते हो, सन 1986 में इन्हें चाइल्ड आर्टिस्ट का अवार्ड मिल चुका है केरला स्टेट की तरफ से, और उसके बाद 2004 में इन्हें केरला स्टेट की तरफ से दूसरा अवार्ड मिला। उसके बाद 2005 में इन्हें फिल्म फेयर अवार्ड भी मिल चुका है। जिससे कि भाई साहब आप अंदाजा लगा सकते हो कि ये कितनी बड़ी डायरेक्टर हैं। और यार अपने रॉकी स्टार यश भी कोई छोटे मोटे एक्टर नहीं है। मतलब कि यार जब से उन्हें KGF 1 के बाद पॉपुलैरिटी मिली है तब वो अपने कदम बहुत फूक फूक के रख रहे हैं। मतलब कि यार वो कोई भी मूवी को साइन करने से पहले 100 बार सोच रहे हैं। आप खुद ही सोचो ना, जो अभी रामायण मूवी आने वाली है तब रॉकी स्टार यश को जब रावण का कैरेक्टर ऑफर किया गया था तब भाई साहब इन्होंने होल्ड पर डाल दिया था, और बहुत ज़्यादा सोचने के बाद इन्होंने इस रोल के लिए हाँ किया है। मतलब कि आप सोच सकते हो अपने रॉकी स्टार यश कितनी सोच समझ कर मूवीज को साइन कर रहे हैं, और मुझे लगता है इसी वजह से उन्होंने इस Toxic मूवी को भी बहुत सोच समझ कर ही साइन किया होगा। और यार इसके टाइटल अनाउंसमेंट में जिस तरीके का वीएफएक्स और जिस तरीके का बीजीएम दिखाया गया है उससे तो भाई साहब इस मूवी के लिए एक्साइटमेंट लेवल मेरा बहुत बढ़। तब तक के लिए bye, take care and love you all.